अगर आप जानना चाहते हैं कि जून मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपकी एनर्जीज होंगी, क्या आपके Partner की एनर्जीज रहेंगी, कैसे छोटी छोटी सी चीज़ों का ख्याल रख के आप जून मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को काफ़ी हद तक बेहतर कर सकते हैं, तो let me tell you, I am Kiran Shahpuri and I am a tarot card reader, astrologer, psychologist, NLP practitioner, hypnotherapist and a relationship expert. और ये आप लोगों के लिए जून 2023 की लव टैरो रीडिंग है और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, आपके नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो इंतज़ार किस बात का है, चलिए जी आपकी लव लाइफ जून मंथ के लिए देखते हैं। चलिए लिब्रास, आप लोगों के लिए देखें जून 2023 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली जून मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है सिक्स ऑफ सोर्ड्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या जून स्टार्टिंग में स्टक सी फीलिंग आपको महसूस होती हुई दिख रही है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, ये स्टक एनर्जी सब लिब्रास के लिए डिफर करेंगी। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप किसी चीज़ को छोड़कर आगे बढ़ना चाह रहे हैं लेकिन आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप ट्रैवल बहुत टाइम से करना चाह रहे हैं, ट्रैवल नहीं कर पा रहे हैं। कुछ के लिए देखिए अगेन मैं कहूँगी किसी चीज़ से मूव ऑन करना चाह रहे हैं और आप नहीं कर पा रहे हैं। एंड देखिए डीपर लेवल के लिए लव कार्ड्स एंड हिस्ट के कार्ड्स कहते हैं बहुत एक प्यार मोहब्बत आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं। हिस्ट का कार्ड कहता है मैरिज, एंगेजमेंट, लिव इन या फिर लॉन्ग टर्म के लिए आप अपने Partner का साथ अपनी लाइफ में चाहते हुए दिख रहे हैं। और इसी से ही रिलेटेड हो सकता है लिब्रास की कोई मूवमेंट नहीं हो रही है, चीज़ें इस डायरेक्शन में आगे नहीं बढ़ रही हैं और इसीलिए आप एक स्टक एनर्जीज महसूस कर रहे हैं। टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ों को एंड करके एक नई बिगनिंग आप इस Relationship में या फिर अपनी लाइफ में किसी भी लेवल पे करना चाह रहे हैं। और कहीं देखिए इसी एंडिंग बिगनिंग से रिलेटेड एक डिस्कम्फर्ट रहता हुआ दिख रहा है। कहीं आप बहुत ग्रेट नहीं महसूस कर रहे हैं या फिर से मैं कहूँगी कि कुछ इश्यूज, कुछ प्रॉब्लम्स आप इसी एंडिंग बिगनिंग से रिलेटेड महसूस करते हुए दिख रहे हैं। एंड एंड जून के लिए यहाँ पे eye of the beholder and knight of pentacles के कार्ड्स कहते हैं कि आप पॉज फाइनली ले रहे हैं और आपको ऐसा लग सकता है कि जब तक जो आप चाहते हैं इस Relationship में वो आपको नहीं मिलता है आप आगे नहीं बढ़ेंगे। या फिर देखिए कुछ चीज़ों को लेकर आप बहुत श्योर, बहुत सिक्योर होना चाहते हैं और जब तक कि आपको वो श्योरिटी नहीं मिलती है, जब तक कि वो स्टेबिलिटी, वो सिक्योरिटी आप नहीं महसूस करते हैं, आप आगे नहीं बढ़ रहे हैं। और देखिए आई ऑफ द बीहोल्डर के कार्ड को जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इस फिगर की आँखों के आगे हाथ हैं जो कि इसकी आँखें बंद कर रहे हैं। और इस कार्ड का मतलब यही है कि कुछ चीज़ों को लेकर आप अपनी आँखें बंद कर रहे हैं, कुछ चीज़ों को लेकर आप कहीं अपना नज़रिया बदलने की कोशिश कर रहे हैं, बदल रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी नटशेल में इग्नोर कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं। अगेन देखिए ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। एंड अब देखते हैं लिब्रास की आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है टू ऑफ पेंटिकल्स, और ये कार्ड कहता है कि आपके Partner हो सकता है ना तो कम्प्लीटली इस Relationship में आ रहे हैं, ना फिर वो कम्प्लीटली इस Relationship से जा रहे हैं। उनकी कहीं in and out, up and down वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, यानी कि अगेन एक फ्लक्चुएटिंग सी एनर्जीज हैं। कितनी बारी you know आपने देखा होगा Relationship में Partner ना तो एक कॉन्क्रीट प्रॉमिस करते हैं किसी चीज़ का, ना ही कॉन्क्रीट you know एक कमिटमेंट या स्टेबिलिटी देते हैं, और ना ही उस Relationship में से आगे बढ़ते हैं। तो कुछ ऐसी ही एनर्जीज़ आपके Partner की भी रहती हुई दिख रही हैं। डीपर लेवल के लिए लिप सर्विस का कार्ड कहता है या तो वो आपसे बातें तो कर रहे हैं लेकिन उनके एक्शन इनिशिएटिव्स मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। यानी कि फिर से मैं कहूँगी आपसे अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं, प्यार मोहब्बत की बातें कर रहे हैं, या फिर किसी भी तरीके से एक you know अच्छी बातें करते हुए दिख रहे हैं, लेकिन जो वो कह रहे हैं उस पे कायम नहीं होते हुए दिख रहे हैं। और कुछ लिब्रास के Partner के लिए लिब्रास आपके लिए ऐसा उनको महसूस हो सकता है कि आप कह तो बहुत कुछ रहे हैं लेकिन कर नहीं रहे हैं। आपके अगेन you know actions आपके वर्ड्स के साथ नहीं मैच कर रहे हैं। लेकिन लिब्रास ये आपके Partner की एनर्जीज हैं, तो आपके Partner के लिए ये ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे उनके शब्द, उनके वर्ड्स, उनके एक्शंस के साथ नहीं मैच कर रहे हैं। और सब लिब्रास के Partner के लिए डिफ़र करेगा। कुछ लिब्रास के Partner के लिए हो सकता है कि बहुत मीठा मीठा बोल रहे हैं, अच्छा बोल रहे हैं, प्यार मोहब्बत की बातें कर रहे हैं, लेकिन उनके एक्शंस में वो एक प्यार मोहब्बत, वो एक कमिटमेंट नहीं दिख रही है। कुछ लिब्रास के Partner के लिए हो सकता है कि वर्ड्स में वो आपको ना कह रहे हैं, वर्ड्स में वो कमिट नहीं कर रहे हैं, लेकिन उनके एक्शंस डिफरेंट दिख रहे हैं। उनके एक्शंस आपके लिए बहुत डिवोटेड और डेडिकेटेड हैं। अगेन देखिए ये जनरल रीडिंग है, सब लिब्रास के Partner के लिए डिफर करेगा। और कहीं देखिए द रियल डील का कार्ड कहता है उनको इस चीज़ का एहसास है कि आप उनके लिए बहुत अहम हैं।
आप उनके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट हैं और आप बहुत ही अमेजिंग इंसान हैं। और देखिए यहाँ पर एट ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है या तो उनके पर्सनल फ्रंट में कुछ इश्यूज़ हैं जो उनको बहुत बांध रहे हैं, रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, या फिर इस Relationship को ही लेकर वो कंफ्यूज हैं, श्योर नहीं हैं, हम ये भी कह सकते हैं, या किसी तरीके की एक हेल्पलेस, एक होपलेस वाली एनर्जीज वो महसूस कर रहे हैं। एंड में के लिए एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि जो भी आप लोगों के Relationship में चल रहा है, कुछ चीज़ों को एंड करके, यानी कि जो चीज़ें ठीक नहीं हैं या फिर कुछ इश्यूज़ मसले हैं उनको एंड करके एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं और बहुत मोटिवेटेड, बहुत एक्साइटेड, बहुत एंथुजियास्टिक कुछ चीज़ों को लेकर वो सरफेस लेवल पे रहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन डीपर लेवल के लिए देखिए कोई चीज़ है जिसको लेकर वो टू माइंड्स में है। यहाँ पर येस और नो का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है, एक मन उनका कुछ और कहता है और दूसरा मन उनका कुछ और कहता है। इनफैक्ट लिब्रास देखिए यहाँ पे टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड भी येस और नो वाली एनर्जीज की बात करता है। तो देखिए जून मंथ में किसी चीज़ को लेकर वो टू माइंड्स में भी रह सकते हैं। ये अगेन सब लिब्रास के Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि भाई अगर आपके साथ घूमने जाना चाह रहे हैं तो इसको लेकर वो टू माइंड्स में हैं, और अगर आप लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है तो आपके पास मिलने आना चाह रहे हैं, इसको लेकर टू माइंड्स में हैं। और देखिए मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि ऐसा इस Relationship में हो रहा है, I am just giving you examples. जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताई। सब लिब्रास के Partner के लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं जिनको लेकर वो येस और नो में रहते हुए दिख रहे हैं, यानी कि टू माइंड्स में हैं। कुछ के लिए देखिए इस Relationship को वो आगे बढ़ाएं ना बढ़ाएं, इस चीज़ को लेकर भी टू माइंड्स में रह सकते हैं। तो अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है लिब्रास जिसको लेकर आपके Partner टू माइंड्स में हैं, येस और नो में है, यानी कि एक मन उनका कुछ और कहता है और दूसरा कुछ और कहता है। हम ऐसा भी कह सकते हैं एक मन उनका किसी चीज़ के लिए हाँ करता है तो दूसरा मन ना करता है, वो डिसीजन चॉइस नहीं ले पा रहे हैं। अब देखते हैं लिब्रास की जून मंथ में क्या हो रहा है। तो जून मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है फोर ऑफ कप्स रिवर्स, और ये कार्ड एक you know monotonous energies, boredom की बात करता है। तो या तो आप दोनों ही अपने अपने लेवल पे चीज़ों को एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं, एक बोरियत, एक मोनोटनस एनर्जीज महसूस कर रहे हैं, या फिर इस Relationship में एक बोर्डम सा रहता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे ये भी हो सकता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक उतने एक्शंस, उतने इनिशिएटिव्स इस Relationship के लिए नहीं ले रहे हैं। ये आप दोनों में से किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं।
लेकिन लिब्रास आपकी ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं क्योंकि आपके लिए सिक्स ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहीं स्टक एनर्जीज़ की बात करता है और इसके लिए सब लिब्रास के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन यहाँ पर गैम्बल का कार्ड कहता है कि आप दोनों को शायद ये लग रहा है कि भाई इस Relationship में आगे बढ़ने के लिए या फिर जून मंथ में जो भी आप लोग चाह रहे हैं उसके लिए कुछ रिस्क लेने पड़ेंगे, कुछ चांसेस लेने पड़ेंगे, एक तरीके का एक जुआ खेलना पड़ेगा। देखिए गैम्बल का कार्ड लिटरली जुए की बात करता है, तो मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप लोग गैम्बल कर रहे हैं, लेकिन जो आप लोग चाह रहे हैं उसमें काफ़ी या थोड़ा बहुत रिस्क इन्वॉल्व रहता हुआ दिख रहा है और शायद वो रिस्क आप दोनों ही नहीं लेना चाह रहे हैं। यहाँ पर फोर ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है और आपके लिए भी लिब्राज हमने नाइट ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड में देखा कि आप बहुत सेफ, बहुत सिक्योर होके आ, आगे बढ़ना चाह रहे हैं। आप रिस्क नहीं किसी भी लेवल पे किसी भी चीज़ के लिए लेना चाह रहे हैं और कहीं जून मंथ की एनर्जीज़ या फिर जून मंथ के कार्ड्स इसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करते हैं और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि एक अनफेयर सी एनर्जीज आप लोग महसूस कर सकते हैं। आपको ऐसा लग सकता है कि भाई जो भी हो रहा है कहीं आप दोनों इस चीज़ को नहीं डिज़र्व करते थे, या फिर लिब्राज आपको पर्सनली अपने लिए लग रहा है कि भाई जो भी जून मंथ में हो रहा है ये आप नहीं डिज़र्व करते थे। और देखिए आपके Partner की एनर्जीज देखें तो आपके Partner कहीं टू माइंड्स में हैं, डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, बातें कर रहे हैं लेकिन एक्शंस नहीं ले रहे हैं और किसी चीज़ को लेकर हेल्पलेस भी महसूस कर रहे हैं। हो सकता है लिब्रास इस चीज़ को लेकर आप थोड़े से परेशान हो रहे हैं और आपको लग रहा है कि ये अनफेयर है आपके लिए, या फिर ओवरऑल ही देखिए आप दोनों की जो भी एनर्जीज़ हैं उसकी वजह से एक अनफेयर या फिर किसी लेवल पे इनजस्टिस आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस कर रहे हैं। लेकिन देखिए एंड जून के लिए यहाँ पर हाई प्रीस्टेस का कार्ड, हेरोफेंट सॉरी का कार्ड कहता है कि एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी इस Relationship में आ रही है, लेकिन साथ ही साथ आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक अगेन बहुत रिजिड, बहुत फिक्सेटेड भी हो रहे हैं, एक स्टबन सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और जैसे कि हमने आपके कार्ड में देखा बहुत सेफ, बहुत सिक्योर होकर आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और देखिए हमने जून स्टार्टिंग में देखा कि किसी चीज़ के लिए एक रिस्क लेना है, एक चांस लेना है, तो आप लोग वो रिस्क, वो चांस नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। हेरोफेंट का कार्ड भी कहीं सेफ, सिक्योर होके चलने की बात करता है। रिलीजन, सोसाइटी या फिर जो भी बड़े हैं उनके हिसाब से चीज़ों को करने की बात करता है, फिक्सेटेड होके चलने की बात करता है, ट्राइड एंड टेस्टेड तरीके से चीज़ों को डील करने की बात करता है।
और देखिए कुछ लिब्रास, मैं सबकी बात नहीं कर रही हूँ, कुछ लिब्रास के लिए ये भी हो सकता है कि मैरिज या फिर मैरिज से रिलेटेड आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बात कर रहे हैं। लॉन्ग डिस्टेंस का कार्ड कहता है कि एक लॉन्ग डिस्टेंस Relationship रह सकता है और ये अगेन सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ लोगों के लिए ऑलरेडी हो सकता है लिब्रास आपका और आपके Partner का लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है। कुछ के लिए हो सकता है कि कहीं जून एंड में या जून मंथ में आप ट्रैवल कर रहे हैं, आपके Partner ट्रैवल कर रहे हैं, जिसकी वजह से एक डिस्टेंस आ रहा है। क्योंकि देखिए लॉन्ग डिस्टेंस के ऊपर हेरोफेंट का कार्ड है, तो मैं ये नहीं कहूँगी कि आप दोनों के बीच में डिस्टेंस आ रहा है। ये एक बहुत ही टेम्परेरी फिजिकल लेवल पे किसी भी तरीके का डिस्टेंस आ सकता है। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है आप लोग सेम सिटी में हैं लेकिन उतना नहीं एक दूसरे से मिल पा रहे हैं, उतना नहीं फिजिकल लेवल पे कनेक्ट कर पा रहे हैं, और इसीलिए एक लॉन्ग डिस्टेंस सा you know energies इस Relationship में रह रही हैं। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए जून 2023 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ मैच करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।